डायरिया, Dysentry जिसे हम दस्त, अतिसार, पेचिस बोलते हैं, इस तरह की यदि स्थिति यदि पशु में हो जाती है तो उस स्थिति में क्या इलाज करना चाहिए। जो इस तरह के केस हैं फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। पशु में डायरिया हो रहा है, Dysentry हो रहा है, यानी गोबर के साथ खून भी आ रहा है, साथ में बहुत ज़्यादा पशु पतला गोबर भी कर रहा है, तो उस स्थिति में आप उस यदि पशु में इस तरह की दिक्कत हो जाए तो उसका परफेक्ट ट्रीटमेंट क्या होता है, कौन सा ट्रीटमेंट करना चाहिए, फुल ट्रीटमेंट आज आपको बताया जाएगा। वीडियो जरूर लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मत देखना। जितने भी जो पशुपालक Veterinary हैं उनके पहली बार आए हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत देखने को न मिले। यदि पशु में जब भी यदि डायरिया होता है, Dysentry होता है, तो पहले आप उसको सही तरह से उसका डायग्नोसिस होना जरूरी है, क्योंकि डायरिया कई तरह का हो सकता है। पशु में किसी भी तरह का डायरिया हो सकता है, बैक्टीरियल डायरिया भी हो सकता है, वायरल भी हो सकता है, फंगल भी हो सकता है, या अदर इन्फेक्टेड यदि पशु में डायरिया हो सकता है। और कई बार उसकी वजह से यदि आंत में सूजन आ जाती है, एंटेराइटिस बन जाता है, तो वहाँ पर पशु में दिक्कत हो सकती है, अंदर स्वेलिंग आ सकती है आंत में, जिसकी वजह से पशु में गोबर के साथ पानी सा मटमेला या पस जैसा उसके अंदर गोबर के साथ मिक्स रहता है और उसमें खून भी रहता है। यदि इस तरह की स्थिति यदि पशु में लंबे समय तक यदि बनी रहती है, दो दिन चार दिन, अब गर्मियों के मौसम में, तो पशु में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, पशु डिहाइड्रेशन का शिकार हो सकता है, पशु कमज़ोर होकर के बैठ सकता है और प्रेग्नेंट पशु हैं उनमें अबॉर्शन भी हो सकता है। तो आप यदि गर्मियों में यदि जो डायरिया इस तरह का Dysentry हो जाए तो उसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। उस स्थिति में आपको उसे बेटर ट्रीटमेंट अपने पशुओं को अपने वेटरनेरियन से करवा लेना चाहिए। देखो इस तरह के केस में आपको क्या करना है, देखो सर्वप्रथम तो मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरह के केस में यदि आपके पशु में दिक्कत हो जाए तो आप इस बोलस का उपयोग आप अपने पशु में एक जरूर करवा लेना चाहिए। देखो कौन सी बोलस आती है जिसके अंदर साल्ट ऑफ फेनबेंडाजोल एंड आइवरमेक्टिन, जिस प्रकार से बेंडिकाइन प्लस जो ये बोलस आती है फेंडिकाइन प्लस, जो कि मैनकाइंड के या अदर किसी भी कंपनी हो जिसके अंदर साल्ट फेनबेंडाजोल एंड आइवरमेक्टिन हो, जिस प्रकार से फेंडिकाइन प्लस है, जो इस तरह की ये बोलस आती है। तो बड़े पशु जो गाय भैंस है उनमें आपको ये एक बोलस सुबह खाली पेट उन पशुओं को दे देनी है। ये दे देने के बाद में किसी भी तरह की जो इंटरनल यदि कोई भी पैरासाइट है उनकी वजह से कोई भी की दिक्कत हुई है तो शुरुआती स्टेज में आपको इस बोलस का उपयोग यदि आपके पशु में किसी भी तरह का डायरिया हो, Dysentry हो जाए, तो आप इस बोलस का उपयोग अपने पशु में ज़रूर करवा लेना चाहिए यदि अच्छा रिजल्ट लेना है तो। इसके साथ आपको क्या करना है कि यदि ये आपने ये बोलस दे दी, बहुत अच्छी बात है, फिर भी यदि आपके पशु में जिस प्रकार से डायरिया को कंट्रोल करने के लिए शुरुआती स्टेज में बता रहा हूँ कि आपको क्या क्या करना चाहिए, फिर नहीं रुक रहा है तो आपको वेटरनेरियन की भी सलाह लेनी चाहिए। पहले आप ये जिस प्रकार से डायरिया हुआ, आपने दूसरे दिन ये बोलस सुबह दे दी, आपने देखा कि पशु का डायरिया रुका या नहीं रुका, या उसी दिन आप अपने पशुओं को जैसे डायरिया होता है तो वहाँ पर एक जो आयुर्वेदिक पाउडर आता है, जो मैं कई वीडियो में बताता हूँ, जो एंटी डायरियल होता है, जो किसी तरह की डायरिया हो जाए या डिसेंट्री हो जाए तो उस स्थिति में उपयोग किया जाता है, जिस तरह से नेबलोन पाउडर। तो ये नेबलोन पाउडर आपको जो बड़े पशु हैं उनमें आपको 100 ग्राम ये नेबलोन पाउडर लेना है और ये चावल की मांडी के साथ, यानी आपको चावल को गर्म कर, पानी के साथ जब गर्म कर लेते हैं, उबाल लेते हैं, तो उनके बीच में जो पानी बचता है बाद में, तो उस पानी के साथ आप मिक्स करके आप अपने पशु को ये नेबलोन पाउडर आप अपने पशुओं को पर डे 100 ग्राम लगातार दो से तीन दिन कंटिन्यूटी आप अपने पशु को ये नेबलोन पाउडर ज़रूर देना चाहिए। यदि किसी भी तरह का डायरिया या दस्त हो जाए तो ये पाउडर आपको देना ही देना है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। एक तो मैंने आपको बताया कि डिवर्मिंग, एक आप अपने पशु को ये पाउडर ये पाउडर दे रहे हैं। डिवर्मिंग आपने जो फे, फेनबेंडाजोल एंड आइवरमेक्टिन दे दी, नेबलोन पाउडर दे दिया, एक डोज दे दी, दो डोज दे दी, फिर भी यदि लग रहा है कि पशु का डायरिया नहीं रुक रहा है, पशु ने फिर खाना पीना छोड़ दिया है, डिसेंट्री पेचिस खून के साथ आ रहा है, तो उस स्थिति में आपको अपने वेटरनेरियन की सलाह ले लेनी चाहिए। तो उस स्थिति में वेटरनेरियन क्या करता है कि जिस तरह से एंटीबायोटिक इंजेक्शन बायोट्रिम इंजेक्शन है, सल्फाडाइजिन एंड ट्राइमेथोप्रिम, ये इंजेक्शन बायोट्रिम आईएम इंजेक्शन, ये इंजेक्शन उस पशु को लगाया जाता है। तो ये इंजेक्शन उन पशुओं को जिस प्रकार से एक एम एल पर तीस K G body weight intramuscular injection लगता है, तो जो बड़े पशु है उनमें पंद्रह एम एल ये सिंगल डोज इस तरह से आज लगा दी, फिर यदि नहीं रुक रहा है तो दो दिन, इस प्रकार से दो से तीन दिन इस इंजेक्शन, इस antibiotic broad spectrum antibiotic injection का उपयोग किया जाता है। इसके साथ साथ आपको एक जो पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक है वह भी आपको उपयोग करनी चाहिए। डबल एंटीबायोटिक यदि आप उपयोग करते हैं इस तरह के केस में तो आपको बेटर रिजल्ट मिलता है। तो इस तरह के केस में आप स्ट्रेप्टो पेनिसिलिन एंटीबायोटिक जिस प्रकार से डीसीआर है वह अपने वेटरनेरियन से सिर्फ, तो आप बड़े पशुओं उनको पाँच ग्राम आप ये इंजेक्शन पशु को साथ में लगवा दें। इस तरह से आप ये दो से तीन दिन आपको ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन पशु को देनी है। कई बार तो क्या होता है कि एक सिंगल डोज इंजेक्शन लगाने से आपके पशु को आराम आ जाता है। इसके साथ साथ कई बार आंत में सूजन होती है, ऐंठन आती है, जिसके लिए आपको एक जो इंजेक्शन आता है जिस तरह से वेटालजिन, ये वेटालजिन इंजेक्शन डायरिया, एंटेटाइटिस या अदर कोई दिक्कत हो गई है उसमें आपको ये वेटालजिन इंजेक्शन उस पशु को ज़रूर लगवाना है। इसकी डोज यदि आप अपने पशु को जिस प्रकार से एक एम एल पंद्रह से बीस के जी बॉडी वेट लगती है, तो जो बड़े पशु हैं, लार्ज एनिमल्स हैं, उनमें आप बीस एम एल इंट्रामस्कुलर ये वेटालजिन इंजेक्शन भी उस पशु को लगवा देना चाहिए। तब है जब यदि आपका पशु खाना पीना छोड़ दे, एकदम सुस्त हो जाए, यदि आपके पशु में बहुत ज़्यादा ऐंठन हो जाए, पेट दर्द की शिकायत करना स्टार्ट कर दे और डायरिया रुक नहीं रहा है, आपने कई तरह की दवा दे दी है, तब आपको ये इंजेक्शन आप अपने वेटरनेरियन से उन पशु को लगवाने, तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलता है। इसके साथ साथ जो वेटरनेरियन है बहुत ही ज़्यादा यदि डिसेंट्री हो जाती है जिसकी वजह से कई पर पशु में डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाता है, तो वहाँ पर आरएल भी पशु को दी जाती है, यानी आरएल उस पशु को चढ़ाया जाता है।
जिस तरह से आप उन पशु को दो से चार लीटर उन पशु को दी जाती है ताकि उन पशुओं के शरीर के अंदर एनर्जी आए और डायरिया जल्दी रुकने का ए, बहुत ही जल्दी आपके पशु में डायरिया रुक जाएगा। तो आरएल का उपयोग तब करना है जब यदि आपके पशु में कमजोरी आ गई, बहुत डायरिया कर रहा है, रुक नहीं रहा है, उस स्थिति में आप आरएल का भी उपयोग करेंगे तो बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि बहुत ही ज़्यादा बैक्टीरियल डायरिया है, इस तरह की यदि दिक्कत हो रही है, पशु में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, तो उस स्थिति में आप उसमें मेट्रोनिडाजोल का भी आप उपयोग कर सकते हैं। इस आरएल के साथ ही आप मिक्स करके आप इस मेट्रानिडाजोल जिस प्रकार से 100 एम एल बड़े पशुओं में एक साथ इसका भी उपयोग किया जाता है, अन्यथा आपको इसका उपयोग नहीं करना है। यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत है तभी आप इसका उपयोग करें। ये जो ट्रीटमेंट बता रहा हूँ मैं, ये बेस्ट ट्रीटमेंट है जब यदि आपके पशु में साथ में जब ये ट्रीटमेंट करते हैं तो आपको उसमें कुछ इस ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक बोलस है उन पशु को जरूर दिलानी चाहिए। जिस प्रकार से एंटीजेड बोलस आती है, नॉरफ्लोक्सासिन एंटेंडाजोल, ये बोलस जिस प्रकार से आपने आज ट्रीटमेंट कर दिया, यदि आप नहीं जा सकते हैं तो एंटीजेड बोलस आप उन पशुओं को ज़रूर दिलाएं। जिस तरह से ये दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम, ये आप अपने पशुओं को लगातार तीन दिन ये एंटीजेड बोलस एंटीबायोटिक बोलस आती है ये भी ज़रूर देनी है। लेकिन ये बोलस भी आपका वेटरनरियन डिसाइड करता है कि उस पशु को कितने दिन देनी है। तो इस तरह से आप उन पशु को कंट्रोल कर सकते हैं। तो किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं जो मैंने बताया, फर्स्ट तो आपने जिस प्रकार से डिवर्मिंग करवा दी, एक नेबलोन पाउडर दे दिया, और साथ में यदि आपके पास वेटरनरियन नहीं है तो आप इसमें एंटीजेड बोलस को भी आप साथ में दिला सकते हैं। ये देंगे लगातार तीन दिन तो किसी भी तरह का डायरिया रुक सकता है। नहीं रुक रहा है तो जो मैंने आपको डॉक्टरी ट्रीटमेंट बताया वह आप अपने वेटरनरियन से डॉक्टरी ट्रीटमेंट भी करवा करके पशुओं को डायरिया रोका जा सकता है, जो इस तरह के मौसम में पशुओं में देखने को मिल रहा है। रिजल्ट भी पशु में अच्छा मिलेगा। और जो ये ट्रीटमेंट है, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट है, उन प्रेग्नेंट पशुओं के लिए भी सेफ रहता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है उनके साथ शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।